तिष्टो तिष्टो हे स्वामी हम करे पुकार चोक पुराए रहे रे नात हम भाक्ती में गए रहे रे पधारो स्वामी मोरे अंग नारे छोटे बाबा रे पधारो स्वामी मोरे अंग नारे निहारो स्वामी मोरे अंग नारे कुंदलपुर के बड़े बाबा की जै जब ले संतिश्वी रुमनी अचारगरु विद्यासागरजी महामोनी राज की समस्त मुनी संग की आज के प्रथम शाजदान करने का सौभागे जिने प्राप्त होता है मैं उन्हें आमंतरित करना हूँ आप नामों के हिसाब से आते जाएं और शेग्रत शेग्रत शाजदान का सौभागे प्राप्त करते चलें जिनकिसी भी महानुभव को श्रीफ अलपित करने का सौभा के प्राप्त करना हो हमारे कार करता गण यहां पर आपके नामों की स्विक्रिती ले रहे हैं आप जल सी जल यहां पर अपने नामों की स्विक्रिती देते चले आप भी सौभा के साली होंगे श्रीफ अलपित करने और शाज़दान करने के प्रथम्षाजदान करने का सभा के ज oui महानवभव को प्राप्त हो आया हितार जी जैन श्रीमति काजल जी जैन मुंबई से पजारे जिन्नोंने आचारशी के प्रवचनो को जितने भी रील्स तयार होती है जितने भी शॉट्स तयार होते हैं जो हम सब मीडिया के माध्यम से या फेस्बुक के माध्यम से या इस्टाग्रैम के माध्यम से देख पाते हैं वो सारे रील्स जो है पूरे भारत भर में इनके द्वारा प्रशारित होता है मैं सभी से ने विदन करता है एक बार तालियों के द्वारा इंद के अस्वागत करें क्योंकि गुर्देव के जो प्रवच्रों के जो छोटे-छोटे सौट्स होते हैं वो हम तक पहुंचाने का श्रे कही ना कहीं काजल जी जैन मुंबई से बधारी जी को जाता है और साथी साथ आप तक एक बात पहुंचाएं कि भारती सिक्षा के मोलतत्व जिनके लेखक है लज्जा रामजी तोबर पर अधारित गणतंत्र दिवस पर जो एक प्रतियोगिता आप सभी के बीच संपादित हो रही है जिसका नाम है वतन की कमान निशुल्क ऑनलाइन प्रत प्रतियोगिता है जो 23 जन्वरी से 30 जन्वरी 23 जन्वरी से 30 जन्वरी तक www.vidyasaagr.gov पर आयोजीत है जिसमें आचार सी विद्यासागर मोबाइल एप के द्वारा आप इस प्रतियोगिता में भागीदारी कर सकते हैं इस प्रतियोगिता में बहुत से आकर्शक पुरुसका भी है जिस आकर्शक पुरुसकार के पुन्यार्जक है प्रदीप मंजू जी अंकुष जी आरूज जी अजमेरा गोधा परिवार गुवाहाटी आसाम से और साथी साथ आशिक आशी शाकरा रायपूर 36 गड़ संदीप संजू गनेश गन शहपूरा मध्यप्रदेश से पध हचल का हठकरगा केंद्र रायप वहां पर पूस्तक पूस्तक मुमाटी के साथ जो किट रहे वह सारी चीजें हचल क कहा। आईए हम सभी चलते हैं आचार गुर्वर की सामोई पूजन करने का सवभाग जो हमें रोज प्राप्त होता है यह बहुत संत शीरोमणी आचार गुर्वर रिद्या सागर्जी महा मुनिराज की भला किसी का करना सको तो बुरा किसी का मत करना पुष्प नहीं बन सको अगर तुम काटे बन कर मत रहना आचार शिरीजिक चरणों में हम जुका रहें अपना मा था जिनके जीवन की हर चरया बन पड़ी स्वयम ही नवगा था जैनागम का वह सुधा कलर जो बिखराते हैं गली गली जिनके दर्शन को पा करके खिलती मुर जाईर दैकली ओम्रिम सिम एक स्वाट आचार गुरवर विद्या सागर्जी मुनिंद्राय अत्र अवतर अवतर संभूशत आवानम सांसारिक विश्यों में पड़ कर मैंने अपने को भर माया इस राग द्वेश की वैतर्णी से अब तक पार नहीं पाया तब विद्या सिंदु के जलकण से मव कालुश धोने आया हूँ आना जाना मिट जाए मेरा यह बंध काटने आया हूँ ओम निम्शिम अस्तुत्तर सदाचारे आचार गुर्वर विद्यसागर जी महा मुनिंद्राय जम जना वित्विनाश्ना जलम निर्पामती क्रोध अनल में जल जल कर अपना सरवस्व लुटाया है निज शांत स्वरूप न जान सका जीवन भरे से भुलाया है चंदन समशी तलता पाने अब शरण आपकी आया हूँ संसार ताप मिट जाए मेरा चंदन बंदन को लाया हूँ ओम निमसी मस्टुत्तर सदाचार अचार गुरवर विद्यसागर जी महा मुनिंद्राय संसार्ता पिनाश्ना चंदनम निर्पामती जड को ना मैंने जड समझा नहीं अक्षे निदि को पहचाना अपने तो के वल सपने थे ब्रह्म और जगत का भटकाना चर्णों में अर्पित अक्षत है अक्षे पद मुझको मिल जावे तव ग्यान यरुण की किर्णों से यहरिदै कमल भी खिल जावे ओम रिम्सी अस्टोतर सदाचार अचार गुरूर इद्यसागर जी महा मुनिंद्र है अक्षे पद्ताता अक्षे ताम निर्पामती इन विशय भूग की मदिरापी मैं बना सदा सेमत वाला त्रिशना को त्रेप्त करें जितनी उतनी बढ़ती इचाजवाला मैं काम भाव विद्वन से हेत मन सुमन चड़ाने आया हूँ यह मदन विजेता बन न सके यह भाव रिदय में लाया हूँ ओम रिम्सी मस्टोतर सदाचार अचार गुरूर इद्यसागर जी महा मुनिंद्र है काम बान विनाशना पुश्वम निर्पामती इच शुदा रोग की व्याथा कथा भव भव में कहता आया हूँ अतिभाक्ष अभाक्ष भके फिर भी मन त्रिप्त नहीं कर पाया हूँ नैवैद समर्पित करके मैं त्रिशिना की भूख मिटाऊंगा अब और अधिक ना भटक सकू यह अंतर बोध जगाऊंगा ओम रिम्सी एष्ट ऑतर सदाचा रे अचार गुर्वर विद्या सागर जी लिए महा मुन इंद्राय छुदा रोग विनाश्ना नैवैद्धम निरिपा मती रूम रूम से निकले गुरुवर नाम तुमहारा ओ नाम तुमहारा रोम रोम से निकले गुरवर नाम तुम्हारा एसा दोवर्दान के गुरवर पाउं जनम दोबारा रोम रोम से निकले गुरुजी नाम तुम्हारा ओ नाम तुम्हारा मुहांदकार से व्याकुल हो निजकों नहीं मैंने पहचाना मैं राग देश में लिपत रहा इसे हाथ रहा बस पच्छताना यह दीप समर्पित है गुरुवर मेरा तम दूर भगा देना तुम ग्यान दीप की बाती से मम अंतर दीप जला देना ओम रिम्सिम अश्टुत्तर सदाचार अचार गुरुवरिद्यसागर जी महामुनिंद्राय मुहांदकार विनाश्नाय दीपम निर्पामती इन अशुब कर्म को गेरा है मैंने अब तक यह माना था बस पाप कर्म तज पुन्य कर्म को चाह रहा अपनाना था शुब अशुब कर्म सब रिपुदल है मैं इनहे जलाने आया हूँ इसलिए आपके चरणों में यह धूप चड़ाने आया हूँ ओम निर्पामती जनम जनम तक ना भूलेंगे यह एहसान तुम्हारा रूम रूम से निकले गुरुवर नाम तुम्हारा ओ नाम तुम्हारा भूगों को इतना भूगा की खुद को ही भूग बना डाला साध्य और साधक का अंतर मैंने आज मिटा डाला मैं चिदानंद में ली निरा हूँ पूजा का यह फल पाना है ताना था जिसके द्वारा वा दिल बैठा मुझे ठिकाना है ओम रिम से अस्टोतर सदाचार या चार गुर्वर इद्यसागर जी महा मुनिंद्रा है मोक्ष फल प्राता है फलम निर्पामती जग के वेभव को पाकर मैं निश दिन कैसा अलमस्त रहा चारो गतियों की ठोकर को खाने में ही अभ्यस्त रहा मैं हू स्वतन्त्र ग्याता द्रेश्टा मेरा पर से क्या नाता है कैसे अनर्ग पद्र पाजाओं यह अरुण भाव ना भाता है भावों की निर्मल सरिताओं ओम निमसी अस्टतर सराचार अचार गुर्व इद्या सागर्जी महा मुनिद्र अनागप्रप्रा आप्तार गमनेरुपामिती हाँ हाँ हुम मेरे चोटे से मन में लगन लगी भगवान मिलेंगे यहीप कहीं मेरे छोटे से मन में लगन लगी भगवान मिलेंगे यही पे कही मेरे छोटे से मन में लगन लगी भगवान मिलेंगे यही पे कही हे गुरुवर तेरे गुण गाने अर पित है जीवन के छण छण अर चण के सुमन हर साए जगती के कण करनाटक के सद लगा ग्राम में गुरुवर तुमने जनम लिया मलपा पूझ पिता शिरी को हर समय मते करत करत किया बचपन के से विद्या धर में विद्या के सागर उमण पड़े मुनि राज देश भूशन जी से आचार ग्यान सागर जी अड़ सट में मुनि पद दे डाला अज मेर नगर में हुआ उद्यत मानो रवितम हरने वाला परिवार आपका सब का सब जिन पत पर चलने वाला है वह भेद ग्यान की चैनी से गिर कर्म काटने वाला है तुम स्वयम तीर्थ से पावन हो तुम हो अपने में समैसार तुम स्वादवाद के प्रस्तोता वानी वीडा के मधुरतार तुम कुंद कुंद के कुंदन से कुंदन सा जग को कर देने तुम निकल पड़े बस इसी लिए भट के अटकों को पत देने वहमंद मधुर मुसकान सदा चेहरे पर विकरी रहती है वानी कल्यानी तुम में कैसा समोहन है या है कोई जादू टोना जो दर्श आपके कर जाता नहीं चाहे कभी विलग होना इस अल्प उम्र में भी तुमने साहित्यस जन्यत कर डाला जैन गीत गागर में तुमने मानो सागर भर डाला है शब्द नहीं गुण गाने को गाना भी मेरा अंजाना स्वर्ताल छंद मैं क्या जानू केवल भक्ती में रम जाना बावों की निर्मल सरिता में अब गाहन करने आया हूँ सब का सारा दुख दर्द हरो यह अर्ग भेटने आया हूँ हे तपो मूर्ति है आराधक है योगिश्वर है महासंत है अरुन काम ना देख सके युग युग तक आगामी वसंत है ओम रेमशी अश्टोतर सदाचारे आचार गुरर विद्या सगर जी महा मुनिंद्राय पूर्ण जय माला पूर्ण अर्गम निर्पामिती हम सभी अपने दोनों हाथों को जोड़ लें और पूझ जे निर्यापक मुनिश्य प्रसास